हाई फ्रेंड्स और मैं पहुंच गई हूँ ब्राजील तो सबसे पहले आप सभी को मेरा नमस्कार ब्राजील से और अभी मैं जब रात में आई तो मैं बहुत ठकी हुई थी क्योंकि मैं आपको बताई कि साड़े 20 घंटे की जर्णी मैंने की और अभी मैं उठी हूँ सुभा मैंने ब्रेकफ़स भी कर लिया है और मैंने सुचा कि अपने दोस्तों के साथ कुछ शेयर करूं कहां पर मैं हूँ तो अभी मैं आपको बताना चाऊँ कि मैंने ब्रेजिल में बहुत अच्छे इलाके में एक अपार्टमेंट लिया है और आये मैं उसके जलग दखाती और यह जो है यहां पर खाना बनाने के लिए चुला है, यह थोड़ा डिफरेंट है, आप पताने देख पा रहे हैं कि निदंग से, यहां पर यह जो लगे हुए बटन्स, उसको आप चेंज करके खाना बना सकते हैं, इधर यह जो है नीचे वो है ओवन है, जहां पर आप केक यह उसकी वगेरे कुछ बनाना चाहे तो बना सकते हैं और यह देख सकते हैं, यह फ्रीज अच्छा है, काफी बड़ा सा फ्रीज है, तो इसमें मैंने इंडिया से मिठाई लाई है, काजू कक्दी, वो मैरे इसमें रख दिया है, सो इस गुद फ्रीज, नाइस फ्रीज, य माइक्रोवेव भी है तो खाना वादा गरम कर सकते हैं तो आईए उसके बाद थोड़ा से स्पेस यहां पर यहां पर एक थोड़ा से स्पेस है आप देख सकते है किचिन के बाहर जहां पर सिब समान रखा हुआ है कुछ वाशिंग मेरे के लिए और अभी आपको दिखाते हू इन्ट्री के बाद यह हमारा लिविंग रूम है लिविंग रूम देख सकते है अच्छा सा है टीव लगा हुआ है सोफा है और और मैं आपको दिखाते हूँ एक फ्लावर है ब्यूटिफल फ्लावर देख सकते हैं जब मैं ब्राजिल आई तो मेरे मित्र उन्होंने मुझे प्रीजसिति किया है ब्यूटिफल फ्लावर एन्ड उसके बाद आपको दिखाते है कि जब हम माहर आएंगे बहार आने पर ये बालकनी है बड़ी सुद्र सी बालकनी है मैं फोण कट करती हूँ आपको और यहां पे मैं कैम्मिन को भूइख करके आपको बालकनी दिखाते हैं इसका बालकनी बड़ा सुन्दर है और यह रोड से कनेक्टिड है सामने बहुत ही सुन्दर सा मॉल है आप देख सकते हैं और यह जो बालकनी है यह लीविंग रूम से भी जाता है और साथ ही साथ यह जो है वो यह जो कमरा है मेरा यहाँ पर आपने देखा होगा यह जो कमरा है इससे भी कनेक्टेड है आप देख सकते हैं इस कमरे से भी यह कन कमरे से भी connected है आप देख सकते हैं इस कमरे से यह balcony connected है और इस beautiful balcony और आप देख सकते है कि जो Sao Paulo है जो ब्राजिल की एक city है बहुत ही clean है green है and its very nice and population come है और काफे अच्छा है क्योंकि light का direction थोड़ा सही नहीं होने के वज़े से ढंग से दिखने पा रहा है लेकिन आप देख सक करते हैं जो भी थोड़ा बहुत capture कर रही हूं मैं okay bye friends see you फिलहाल दोस्तों अभी नहीं कुछ है मेरे पास अभी जैसे जैसे मैं कुछ explore करती हूं नहीं चीजे देखती हूं आपको बहुत सारी चीजे बताओंगे फिलहाल I'm in a nice place and it's beautiful and I'm enjoying a lot bye-bye take care